फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास दस के हिंदी का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक रस को यहाँ पे कंप्लीट करेंगे, जहाँ से आपके बोर्ड में हंड्रेड परसेंटेज यहाँ से हर साल सवाल बनते रहते हैं। फ्रेंड्स, आप एक प्रॉपर नोट्स बना लीजिए। जितने भी आपको हम टॉपिक पढ़ाने वाले उन टॉपिकों को आप एक नोट्स में बाकायदे लिखिएगा, जिससे आपको उन टॉपिकों को पढ़ने में आपको आसानी हो। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको हैंड राइटिंग नोट्स प्रोवाइड करेंगे और आपको एक लिखित नोट्स मिलेगा, जिससे आप उस टॉपिक को अच्छे से कंसेप्चुअल समझ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे रस को यहाँ पे कंप्लीट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे रस का पहले परिभाषा देखते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, रस होता क्या है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप किसी भी काव्य को पढ़ते या सुनते हैं तो आपके मन में जो एक खुशी महसूस होती है, ठीक है, खुशी महसूस होगी या आपको आनंद प्राप्त होगा। जो ये आनंद प्राप्त होता है इसे ही क्या कहते हैं फ्रेंड्स, रस कहते हैं। तो चलिए यहाँ पर रस की परिभाषा देखते हैं। देखिए, काव्य को पढ़ने, सुनने या उस पर आधारित अभिनय देखने से मन में जो आनंद प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं फ्रेंड्स, रस कहते हैं। इसे आप प्रॉपर लिख लीजिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको रस के अवयव के बारे में बताते हैं, जहाँ से प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम बनता है। देखिए, आपके बोर्ड के एग्जाम में कैसा प्रश्न बनता है कि रस के कितने अवयव होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप याद रखिएगा कि रस के कितने अवयव होते हैं, चार अवयव होते हैं। कितने अवयव होते हैं फ्रेंड्स, चार अवयव होते हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, रस के जो चार अवयव होते हैं उनके नाम को देखते हैं। पहला है आपका अस्थाई भाव, दूसरा है विभाव, तीसरा है अनुभाव और चौथा है आपका संचारी भाव, ठीक है। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर रस के भेद देखते हैं। रस का भेद कहिए या रस का प्रकार कहिए, यहाँ से भी आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। आपको प्रॉपर बताएंगे कि कैसा प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है। देखिए, पहला प्रश्न आपसे पूछता है कि रस के कितने प्रकार हैं। तो आप याद रखिएगा, रस के टोटल ग्यारह प्रकार हैं या ग्यारह भेद हैं। अब इन ग्यारह का नाम यहाँ पे देखेंगे और उसका अस्थाई भाव क्या होता है उसको भी साथ में देखते रहेंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका एक साइड लिखा है रस और दूसरा साइड है अस्थाई भाव। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे भेद ना हो के यहाँ पे क्या होगा, आपका भाव होगा, ठीक है। क्या होगा आपका भाव, क्या अस्थाई भाव क्या है। पहले इस ग्यारह का नाम देखते हैं और अस्थाई भाव बताते हैं। फिर इसमें आपको ग्यारह टोटल याद नहीं करना है फ्रेंड्स, इसमें से आपको केवल दो याद करना है। तो पहले इसको देखते हैं, फिर आपको इम्पोर्टेंट बताएंगे कौन सा रस आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पहला आता है श्रृंगार रस। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है फ्रेंड्स, रति या प्रेम होता है। दूसरा है करुण रस। करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है, शोक होता है। तीसरा है शांत रस। शांत रस का स्थायी भाव होता है निर्वेद। इसी प्रकार चौथा है रौद्र रस। रौद्र रस का अस्थायी भाव होता है क्रोध, ठीक है।
अब देखिए फ्रेंड्स, अगला आपका है पांचवा कि वीर रस। वीर रस का स्थायी भाव होता है उत्साह। फिर इस प्रकार होता है छठवां नंबर का है हास्य रस। हास्य रस का स्थायी भाव हास होता है, इसको लिखते रहिए फ्रेंड्स। देखिए सातवां नंबर है भयानक रस। भयानक रस का अस्थायी भाव होता है भय। अगला है विभत्स रस। विभत्स रस का अस्थायी भाव होता है जुगुप्सा या घृणा, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे नौवां नंबर का आपका है अद्भुत रस। तो अद्भुत रस का अस्थायी भाव होता है विस्मय या आश्चर्य। दसवां है वात्सल्य रस। वात्सल्य रस का अस्थायी भाव होता है स्नेह या वात्सलता। अगला है भक्ति रस। भक्ति रस का अस्थायी भाव अनुराग या देव विषयक है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए ये आपको ग्यारह तो बताएं अभी कि याद नहीं रखना है, आपको सिर्फ दो ही रस को याद रखना है। चलिए उन दोनों रस को बताते हैं और उसे इम्पोर्टेंट भी करवा देते हैं आपको कि इस पर इम्पोर्टेंट लिख लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप दूसरा नंबर को देखिए करुण रस, इसको आप इम्पोर्टेंट कीजिए अभी, ठीक है। करुण रस के देखिए प्रश्न कैसे पूछता है। करुण रस का आपका प्रश्न पूछता है कि इसका अस्थायी भाव क्या है, तो इसका अस्थायी भाव क्या है फ्रेंड्स, शोक है। 2023 के बोर्ड के एग्जाम में यह प्रश्न आ चुका है कि करुण रस का अस्थायी भाव क्या है। यह बहुविकल्पीय में पूछा था एक नंबर का। तो करुण रस का अस्थायी भाव क्या होता है फ्रेंड्स, शोक होता है। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स एक और इम्पोर्टेंट कीजिए छठवां नंबर का हास्य रस, यह भी आप इम्पोर्टेंट अभी कीजिए कि हास्य रस ये भी 2023 के पेपर में आ चुका है और 2024 के पेपर में भी यही सवाल आएगा जो आपको बता रहे हैं। देखिए हास्य रस का स्थायी भाव क्या होता है फ्रेंड्स, हास होता है। क्या होता है स्थायी भाव, हास होता है। फ्रेंड्स यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पर नए आप हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी प्रकार का वीडियो आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। चलिए फ्रेंड्स आपको अगला पॉइंट बताते हैं, नोट करके लिख लीजिएगा, ये भी बहुविकल्पीय प्रश्न में ही केवल आता है। यहाँ पे पूछता है कि संचारी भावों की संख्या कितनी है, तो आप याद रखिएगा कि संचारी भावों की संख्या कितनी है टोटल तैंतीस। आपका अगला है किस रस को रसराज कहा जाता है, तो फ्रेंड्स याद रखिएगा कि जो श्रृंगार रस है, श्रृंगार रस को आप क्या कहते हैं, रसराज कहा जाता है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है फ्रेंड्स, रति या प्रेम है, ठीक है। अभी बताएं श्रृंगार रस का रति या प्रेम अस्थायी भाव है। इसके अलावा अगला पॉइंट याद रखिएगा कि रस जो सिद्धांत के आदि प्रवर्तक कौन थे, तो भरत मुनि थे। इसको याद रखिएगा कि रस सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे, भरत मुनि। अब चलिए अगला पॉइंट देखते हैं, ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट कर लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितना है टोटल, तो फ्रेंड्स भरत मुनि के अनुसार आठ है। देखिए फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि रसों की संख्या टोटल ग्यारह है। यदि बहुविकल्पी प्रश्न पूछता है कि रसों की संख्या कितनी है तो बताइएगा ग्यारह, लेकिन यही प्रश्न पूछेगा भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितनी है तो बताइएगा आठ रसों की संख्या है, ठीक है।
अब देखिए फ्रेंड्स, आपके सिलेबस में केवल व केवल दो रस है। एक है आपका हास्य रस जो अभी बताए हैं, दूसरा है आपका करुण रस, ठीक है। इन दोनों रसों को ही पढ़ना है। यदि आपका इसका परिभाषा और इस पे एग्जाम्पल पूछता है, उदाहरण पूछता है, तो आपको ये कम से कम दो या चार नंबर का आपके बोर्ड के एग्जाम में पेपर में आता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका क्या है, हास्य रस। अब हास्य रस के परिभाषा देखते हैं कि किसी पदार्थ या व्यक्ति की असाधारण आकृति, वेशभूषा, चेष्टा आदि को देखकर सहृदय में जो विनोद का भाव जागृत होता है उसे हास्य कहा जाता है। देखिए फ्रेंड्स, आपका हास्य रस जो होता है, यदि कोई पदार्थ आपके पास या कोई व्यक्ति है, उसकी आकृति को देखे, वेशभूषा को देख लिया और चेष्टा को देखते हुए आपके मन में जो विनोद का भाव जागृत होता है उसे क्या कहते हैं, हास्य कहते हैं। अब यही हास्य जो होता है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे यही हास्य जो है विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से पुष्ट हो जाता है तो उसे क्या कहा जाता है फ्रेंड्स, हास्य रस कहा जाता है। यह हास्य रस की परिभाषा हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स, आप लिखिएगा इसका उदाहरण। अब देखिए फ्रेंड्स, उदाहरण में क्या है आपका है, यहाँ ध्यान से देखिए कि नाना वाहन नाना वेशा विनहसे शिव समाज नहीं देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिन पद कर को बहु पद बाहू। ये क्या है आपका शिवाजी के बारे में कि शिवा, देखिए यहाँ पे आपका है शिवाजी महाराज जो थे, शिवाजी के बारे में बताया गया है कि शिवाजी के समाज कैसा था, शिवाजी का वेशभूषा कैसा था, ये आपका यहाँ पे बताया जा रहा है शिवाजी के बारे में। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका स्पष्टीकरण देखते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इस पॉइंट को याद रखिएगा कि इसका अस्थायी भाव क्या है, हास्य, यानी कि आपका हास्य रस जो है उसका अस्थायी भाव याद रखिएगा हास्य होता है। देखिए फ्रेंड्स, इस पे आपको बार बार इसलिए जोर दे रहे हैं कि यही आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके पेपर में एक नंबर का प्रश्न ये पूछता है, हर साल पूछता है फ्रेंड्स, इसीलिए इसको बार बार आप लोगों को बता रहे हैं। देखिए इसका विभाव में तीन आते हैं, एक आलम्बन आता है, एक आश्रयलंबन आता है, एक उद्दीपन आता है। तो आलम्बन इसका क्या है, शिव, शिव समाज है कि शिवाजी का समाज कैसा था। आश्रयलंबन जो है स्वयं शिव के बारे में बताया गया है। फिर इसके बारे में उसका उद्दीपन क्या है फ्रेंड्स, विचित्र वेशभूषा है कि उनका वे वेशभूषा कैसा था इसके बारे में है। इसका अनुभाव क्या है फ्रेंड्स, शिवाजी का हंसना, यानी शिवाजी का इस प्रकार से हँसते थे उसके बारे में आपको यहाँ पे बताया गया है, वही आपका अनुभाव है। अब संचारी भाव फ्रेंड्स यहाँ पे देखते हैं। संचारी भाव इसका क्या है कि रोमांचक और हर्ष, यह क्या है इसका संचारी भाव है, ठीक है। यहाँ पे आपका हास्य रस कंप्लीट होता। अब देखते हैं फ्रेंड्स करुण रस। करुण रस के परिभाषा देख लीजिए फ्रेंड्स। इस परिभाषा को बताने से पहले आपको करुण रस के बारे में बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपके पास कोई प्रिय, ठीक है, कोई प्रिय वस्तु है, ठीक है, यदि वह वस्तु क्या होता है आपसे टूट जाता है, ठीक है, या आपके पास कोई प्रिय, आपके पास कोई सबसे ज़्यादा प्रिय है वह आपसे दूर चला जाता है, तो आपके मन में क्या होता है फ्रेंड्स, दुख होता है, शोक होने लगता है, ठीक है। तो जो ये शोक उत्पन्न होता है वही क्या कहलाता है आपका करुण रस। यानी कि देखिए इसका परिभाषा देखते हैं फ्रेंड्स कि देखिए प्रिय व्यक्ति मनचाही वस्तु के नष्ट होने या उसका कोई अनिष्ट होने पर हृदय शोक से भर जाए तब करुण रस की निष्पत्ति होती है। ठीक है फ्रेंड्स, आपको ये समझ में आ गया होगा, इसको लिख लीजिएगा। चलिए इसके उदाहरण को देखते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, जब उदाहरण को देखेंगे तो सबसे ज़्यादा अच्छा एग्जाम्पल यही है कि हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी तुम्हें देख सीता मृग नयनी। इसी एग्जाम्पल को आप साथ में याद रखिएगा कि हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी तुम्हें देख सीता मृग नयनी, ये होता है करुण रस का उदाहरण। ठीक है, और करुण रस का स्थायी भाव फ्रेंड्स क्या होता है, शोक होता है। इसको तो आपको बार बार बता रहे हैं कि करुण रस का स्थायी भाव क्या है, शोक है। ये एग्जाम्पल, इसके अलावा और एक एग्जाम्पल देख लेते हैं फ्रेंड्स। जब यहाँ पे एग्जाम्पल देखेंगे दूसरा, राम राम कही राम कही राम राम कही राम तन परिहरि रघुपति विरह राव गयु सूरधाम, ये इसका एग्जाम्पल था। अब देखिए फ्रेंड्स, लास्ट में आपको बताते हैं सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट कि आपसे हास्य रस और शोक करुण रस ना, करुण रस, इसका स्थायी भाव आपके एग्जाम में बहुविकल्पी प्रश्न एक नंबर का पूछता है। या इसके अलावा आपको जैसे ये एग्जाम्पल है, आपको एग्जाम्पल दे देगा, एग्जाम्पल देने के बाद आपसे पूछ देगा कि कौन सा रस है, तो आपको बताना पड़ेगा कि करुण रस है कि सो हास्य रस है। ठीक है, और आपके जो 2024 का बोर्ड एग्ज़ाम होने वाला है फ्रेंड्स, उसमें आपसे रस से एक नंबर का प्रश्न बहुविकल्पी प्रश्न में ही आएगा। लॉन्ग क्वेश्चन आने का चांस कम है, आपसे बहुविकल्पी प्रश्न ही रस से पूछा जाएगा, इसलिए इसमें बहुविकल्पी प्रश्न को आप ध्यान दीजिएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका नेक्स्ट वीडियो कुछ समय के बाद अपलोड कर दिया जाएगा, उसको भी आप देख के उसका एक प्रॉपर नोट्स बना लीजिएगा।